आज का विषय है वर्ष 2024 में, वर्ष 2024 में साल की पहली सोमवती अमावस्या कब है? सोमवती अमावस्या हिंदू धर्म में विशेष महत्वपूर्ण दिन होता है। जो अमावस्या सोमवार को पड़ती है उसे सोमवती अमावस्या कहते हैं। सोमवती अमावस्या एक वर्ष में एक या दो बार ही पड़ती है। विवाहित महिलाओं महिलाओं द्वारा अपने पति की दीर्घ आयु की कामना के लिए सोमवती अमावस्या का व्रत किया जाता है। सोमवती अमावस्या पर पीपल वृक्ष की पूजा की जाती है। पीपल के पेड़ पर भगवान श्री हरि विष्णु का वास होता है। सोमवती अमावस्या पूजा इस दिन पीपल की 108 बार धागा लपेटकर परिक्रमा करते हुए पूजन का नियम है। इस दिन भगवान श्री हरि विष्णु की पूजा का भी विधान है। पान और खड़ी हल्दी को हल्दी को मिलाकर उसे विधान पूर्वक तुलसी के पौधे पर चढ़ाया जाता है। प्रदक्षिणा के समय 108 फल अलग रखकर समापन के समय वेदपाठी ब्राह्मणों को दान दिया जाता है। सोमवती अमावस्या पूजा का फल। जय जय महिलाओं का प्रमुख व्रत है। महिलाएं अपने पति की दीर्घ आयु के लिए ये व्रत करती हैं। सोमवती अमावस्या के दिन अपने समर्थ के अनुसार दान देना चाहिए। जो महिलाएं हर जो महिलाएं हर अमावस्या का व्रत नहीं कर सकती वह सोमवती अमावस्या का व्रत करना चाहिए और पीपल के पेड़ की 108 बार धागा लपेटते हुए परिक्रमा करनी चाहिए। पीपल के पेड़ की विधान पूर्वक पूजा करनी चाहिए। इस व्रत करने से इस व्रत को करने से अखंड सौभाग्य की प्राप्ति होती है। सोमवार चंद्रमा का दिन है। इस दिन सूर्य तथा चंद्रमा एक सीध में स्थित रहते हैं, इसलिए ये पर्व विशेष पुण्य फल माना जाता है। वर्ष 2024 में सोमवती अमावस्या, पहली सोमवती अमावस्या 8 अप्रैल 2024 दिन सोमवार को है। अमावस्या तिथि शुरू होगी 8 अप्रैल 2024 को सुबह तीन बजकर इक्कीस मिनट से। अमावस्या तिथि समाप्त होगी 8 अप्रैल 2024 को रात्रि ग्यारह बजकर पंजाह मिनट पर। सोमवती अमावस्या के दिन क्या पीपल पेड़ की पूजा करें, फेरी लगाएं, परिक्रमा करें, या फिर तुलसी तुलसी के पौधे की परिक्रमा करें, फेरी लगाएं। देखिए दोस्तों, अगर आपके घर के आसपास पीपल का पेड़ है तो आप पीपल पेड़ की परिक्रमा करें, फेरी लगाएं। अगर आपके घर के आसपास दूर दूर तक कोई पीपल का पेड़ नहीं है, आप पीपल के पेड़ के पास किसी कारणवश नहीं जा सकती, तो आप तुलसी के पौधे की पूजा करें, परिक्रमा करें, फेरी लगाएं। इस तरह भी आपको अखंड सौभाग्य का प्रदान प्राप्त होगा। इस तरह भी आप कर सकते हैं। फेरी आप किस किस चीज़ की लगा सकते हैं। मैं बात करूंगी सुहागन महिलाओं की। सुहागन महिलाएं तो श्रृंगार सामग्री से फेरी लगाएं, जैसे बिंदी के पत्ते से भी फेरी लगा सकती हैं, नेल पॉलिश से फेरी लगा सकती हैं, संदूर की डिबिया से फेरी लगा सकती हैं, चूड़ियों से भी फेरी लगा सकती हैं, कंगन से भी फेरी लगा सकती हैं, ब्लाउज पीस से भी फेरी लगा सकती हैं, साड़ी से भी फेरी लगा सकती हैं। जो आपको मन करता है, जो आपका समर्थ है, उससे आप फेरी लगा सकते हैं। या फिर खाने पीने या फिर खाने पीने की चीज़ों की फेरी लगा सकते हैं, जैसे ड्राई फ्रूट की फेरी लगा सकते हैं, फल की फेरी लगा सकते हैं, छुहारे की फेरी लगा सकते हैं, बिस्किट की फेरी लगा सकते हैं। इस तरह आप चॉकलेट की फेरी लगा सकते हैं, इस तरह आप फेरी लगा सकते हैं। जिस तरह जैसा आपका समर्थ है उस प्रकार से ही आप फेरी लगा सकते हैं। फेरी 108 लगानी होती है। अगर आप 108 फेरी लगा सकती हैं तो बहुत अच्छी बात है। अगर आप सौ अगर आपका शरीर 108 फेरी लगाने का या लगाने की इजाज़त नहीं देता, इससे आधी भी फेरी लगा सकते हैं। जितना आपका समर्थ है उससे उसी हिसाब से आप फेरी लगा सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching this video.